Hello friends, welcome back to your own channel. आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है क्योंकि इसका जो टॉपिक है वो सभी स्टूडेंट्स के काम आएगा। Dealing with exam stress. Exam means परीक्षा और stress तनाव। तो हम सभी को अगर हमारी परीक्षा नज़दीक हो तो हम सभी को stress ज़रूर होता है, उससे कैसे डील करना है तो वो हम इसमें समझेंगे। साथ ही Paragraph में जो भी कंटेंट है उसकी जानकारी तो हमको मिलेगी, नॉलेज बढ़ेगी और आपकी जो vocabulary है वो भी इम्प्रूव होगी और जो भी ग्रामर रिलेटेड स्ट्रक्चर आएगा वो साथ साथ मैं आपको समझाती हुई चलूँगी। तो आइए शुरू करते हैं। डीलिंग निपटना विद exam stress. सो परीक्षा के तनाव से कैसे निपटना है उसके बारे में जो Paragraph है। Exam stress is a prevalent and often overwhelming overwhelming experience for students of all ages. तो exam stress, तो अगर आप सोचते हैं कि सिर्फ आपको ही एग्ज़ाम के टाइम में stress होता है तो आप गलत हैं, क्योंकि जो परीक्षा का stress होता है, तनाव होता है, it is prevalent. Prevalent का मतलब होता है प्रचलित। स्पेलिंग पे ध्यान दीजिए, प्रेवलेंट बोलते हैं V A L E N T. तो ये प्रचलित है, मतलब सबको होता है और सिर्फ इंडिया में नहीं, कहीं के बच्चों को भी ले लो, सबको stress होता है एग्ज़ाम का। तो ये प्रेवलेंट है, मीन्स प्रचलित है, सब जगह फैला हुआ है। एंड ऑफन, ऑफन मीन्स कई बार, ओवरवेलमिंग एक्सपीरियंस, तो कई बार तो इसका अनुभव जो होता है, एक्सपीरियंस अनुभव, वो ओवरवेलमिंग होता है। ओवरवेलमिंग मीन्स जब हम इमोशंस के कंट्रोल में आ जाएं और कोई भी सिचुएशन हमारे से निपटना मुश्किल हो, ठीक है, तो जो भी सिचुएशन है जिससे निपटना मुश्किल हो उसको कहते हैं ओवरवेलमिंग। तो ये जो एक्सपीरियंस होता है एग्ज़ाम के stress का, वो है ओवरवेलमिंग एक्सपीरियंस, कई बार हो जाता है, उससे हम निपट नहीं पाते हैं। फॉर स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स विद्यार्थियों के लिए, छात्रों के लिए, स्कूल के छात्र हो सकते हैं, कॉलेज के हो सकते हैं, यूनिवर्सिटी के हो सकते हैं, या कोई भी जो भी एग्ज़ाम दे रहे हैं तो वो छात्र ही कहलाएंगे। ऑफ ऑल एजेस, किसी भी उम्र के भी हो सकते हैं वो, ठीक है। Exam stress is a prevalent and often overwhelming experience for students of all ages. तो किसी भी उम्र के स्टूडेंट्स हों उनके लिए हो जाता है कई बार बड़ा मुश्किल इससे निपटना, एग्ज़ाम परीक्षा के तनाव से। It's the result of the pressure to perform well in academic assessments. It's the result, ये कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म लिखी गई है, खोल के लिखेंगे तो होगा it is. It is means exam का जो stress है उसके लिए ये यूज़ किया गया है। तो एग्जाम का जो stress है, it is the result of, ये किसका परिणाम होता है, प्रेशर टू परफॉर्म वेल, कि जो दबाव बन जाता है विद्यार्थियों के ऊपर अच्छा प्रदर्शन करने का, कि उनको एग्जाम में, परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन करना है, उसके दबाव से stress हो जाता है। In academic assessments, academic means शिक्षा से संबंधित, पढ़ाई से रिलेटेड जो भी असेसमेंट होते हैं, टेस्ट होते हैं, मूल्यांकन किया जाता है विद्यार्थियों का, टेस्ट लिए जाते हैं। एंड it can manifest, तो ये अपने आप को प्रकट कर सकता है, जो ये stress है वो अपने आप को प्रकट कर सकता है इन वेरियस वेज, कई तरीकों से। फ्रॉम एंग्जाइटी, एंग्जाइटी मीन्स चिंता, तो चिंता से लेकर एंड रेस्टलेसनेस, बेचैनी, जब हमको चैन नहीं मिलता, बस बेचैन हो जाते हैं, टू, और जैसे कि चिंता और बेचैनी से लेकर टू स्लीप डिस्टर्बेंसेस, कई बार कई विद्यार्थियों को तो नींद भी नहीं आती है या डिस्टर्ब हो जाते हैं उनके स्लीप पैटर्न, जब अ, सोने का टाइम होता है तो नींद नहीं आती है। एंड इवन फिजिकल सिम्टम्स, और कई लोगों को फिजिकल सिम्टम्स, शारीरिक लक्षण भी जैसे दिखाई देते हैं, लाइक हेडेक, एक का मतलब होता है दर्द, ए सी एच ई, एक, ठीक है, दर्द, हेडेक सिर दर्द या स्टमक एक, पेट दर्द। अब ये सेंटेंस बहुत लंबा था इसलिए हम एक बार फिर से पढ़ेंगे इसको। It's the result of the pressure to perform well in academic assessments. तो ये stress, जो stress का परिणाम किस चीज़ से होता है कि शिक-, अ, परीक्षा में हमको अच्छा प्रदर्शन करना है, इसका दबाव पड़ता है तो stress हो जाता है, उसी का परिणाम है ये। इन एकेडमिक असेसमेंट, तो जो भी शिक्षा संबंधित मूल्यांकन होते हैं, टेस्ट होते हैं, उससे related. And it can manifest in various ways, और ये अपने आप का प्रदर्शन कर सकता है या अपने आप को, ये जो stress है ये बाहर निकलता है कई तरीकों से। फ्रॉम एंग्जाइटी एंड रेस्टलेसनेस, चिंता या बेचैनी से लेकर sleep disturbances and even physical symptoms like headaches और स्टमक एक्स। तो चिंता और बेचैनी से लेकर नींद ना आना और यहाँ तक कि शारीरिक लक्षण भी दिखाई देते हैं जैसे कि हेडेक, सिर दर्द या पेट दर्द। This stress can be particularly challenging. ये जो stress है, तनाव है, ये खासकर चुनौतीपूर्ण भी हो सकता है, खासकर चुनौतीपूर्ण हो सकता है because, क्योंकि it can hinder a student's ability to concentrate, क्योंकि ये रुकावट डाल सकता है, हिंडर रुकावट डाल सकता है इन अ स्टूडेंट्स एबिलिटी, विद्यार्थी की क्षमता पर, टू कॉन्सेंट्रेट, कि वो ध्यान नहीं लगा पाता उसके बाद, तो उसमें क्या हो रहा है, रुकावट डाल रहा है वो कि ध्यान लगाने की क्षमता पर। या तो रिकॉल इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन जानकारी, और रिकॉल मतलब जब उसने याद कर लिया है कोई चीज़ को और वो फिर उसको याद कर रहा है, दोबारा से रिकॉल कर रहा है कि मुझे याद हुआ कि नहीं हुआ, तो रिकॉल करने में मतलब याद रखने में फिर परेशानी डाल सकता है, रुकावट डाल सकता है। एंड परफॉर्म to the best of their abilities during exams. और एक और चीज़ में रुकावट डाल सकता है कि प्रदर्शन उनका to the best of their abilities, जितनी उनमें क्षमता है तो उस उतना वो सर्वोत्तम क्षमता के अकॉर्डिंग क्या अपना प्रदर्शन कर पाएंगे, इसमें भी रुकावट डाल सकता है ड्यूरिंग एग्जाम। और ये सब होता है तनाव के कारण, जो कि परीक्षा आने पर हम सब में तनाव हो जाता है। इस लाइन को फिर से पढ़ेंगे। This stress can be particularly challenging because it can hinder a student's ability to concentrate, recall information and perform to the best of their abilities during exams. Dealing with exam stress is a common challenge faced by students. Dealing with exam stress, तो exam stress परीक्षा के तनाव से डील करना, उससे निपटना, ये तो एक साधारण कॉमन चैलेंज है, चुनौती है फेस्ड बाय स्टूडेंट्स, जो कि विद्यार्थियों के द्वारा इसका सामना किया जाता है और बहुत ही कॉमन है। तो आप ये ना समझें कि सिर्फ आपको ही तनाव हो रहा है, तो बहुत ही कॉमन है और ज़्यादातर लोगों में पाई जाती है। But it's essential to navigate it effectively to perform your best. तो चाहे ये चुनौतीपूर्ण हो सकता है इसका सामना करना, लेकिन it is essential, बहुत ज़रूरी हो जाता है टू नेविगेट इट इफेक्टिवली। तो नेविगेट का मतलब होता है निर्देशित करना और इफेक्टिवली प्रभावशाली तरीके से। तो बहुत ज़रूरी है कि आप एक ढंग के तरीके से, इफ़ेक्टिव तरीके से, प्रभावशाली तरीके से इसको निर्देशित करें ताकि आप अपना बेस्ट दे पाए, so that you can perform your best. ठीक है, आप अपना बेस्ट प्रदर्शन कर पाए, तो उस तरीके से आपको इसको, इसका निर्देशन करना है इस stress का, इसको अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है। तो किस तरीके से हम अपना बेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं, कुछ टिप्स हैं जो कि आपके बहुत काम भी आएंगी और आप vocabulary भी सीख रहे हो साथ साथ। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, सबसे पहले first and foremost, effective time management is the key. हर जगह आपको बताया जाता है टाइम मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट, क्योंकि स्टूडेंट की लाइफ में टाइम का ढंग से इस्तेमाल करना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो इफेक्टिव, वो भी टाइम मैनेजमेंट करो, लेकिन वो भी इफेक्टिव तरीके से, प्रभावी तरीके से। Effective time management is the key. तो सफलता की क्या चाबी है कि प्रभावशाली तरीके से आप वक्त का, समय का प्रबंधन कर सके, यही इसकी चाबी है। तो इसी से ही सब कुछ, सारा सॉल्यूशन आने वाला है। Create a study, create means बनाए, अ स्टडी Schedule that allows you to cover all necessary topics without overburdening yourself. Without overburdening, burden से बना है ओवरबर्डनिंग योरसेल्फ। तो इस तरीके से अपना शेड्यूल बनाइए, create a study schedule, time table या कार्यक्रम बनाइए that allows you to cover all necessary topics, जो आपको सारे के सारे जो भी आवश्यक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हों, तो अलाउज वैसे होता है अनुमति देना, तो आप वर्ड टू वर्ड translation तो नहीं होता है, आपको इसका जिस्ट निकालना है कि बोलना क्या चाहते हैं इस Paragraph में या लाइन में, कि जो आपको अनुमति दे, आप कह सकते हैं कि जो आपको अलाउ करे कि आप जो भी आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो आप कवर कर सको, उसको पढ़ सको अच्छी तरीके से, विदाउट ओवर बर्डनिंग योरसेल्फ। तो विदाउट मीन्स बिना, और ओवर बर्डन मतलब बर्डन मीन्स बोझ, और ओवर बर्डन मतलब ज़्यादा ही अपने आप के ऊपर बोझ नहीं डाल देना है। तो विदाउट बिना अपने ऊपर ज़्यादा बोझ डाले हुए, तो इस तरीके का टाइम टेबल बनाना है जो फीजिबल हो, जिसको आप फॉलो कर सके देर तक, ठीक है। Break your study sessions into manageable blocks. यहाँ मैनेजेबल है तो यहाँ स्पेलिंग देख लीजिए, ई ए, ये दोनों आते हैं इसमें, ठीक है। यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक्स हो जाती है। तो आपको अपना जो स्टडी सेशन है उसको तोड़ तोड़ के बनाना है, एक ही टाइम पे ज़्यादा देर तक कोई भी नहीं बैठ सकता, किसी का भी कंसंट्रेशन देर तक नहीं हो सकता, इसलिए break your study sessions into manageable blocks. तो मैनेजेबल जिसको पूरा किया भी जा सके, और ब्लॉक हो गए पार्ट्स में, सत्रों में, पार्ट्स में, तो आपको तोड़ तोड़ के बनाने अपने study sessions. And include short breaks to recharge your mind. और आपको जब आप टाइम टेबल बना रहे हो तो आपको इंक्लूड करना है, शामिल करना है उसमें छोटे छोटे ब्रेक्स, थोड़ा ब्रेक भी लेना है टू रिचार्ज योर माइंड, ताकि जो आपका दिमाग है वो तरोताज़ा हो जाए। तो इस तरीके से टाइम टेबल बनाना है। उसके लिए आप किसी बड़े की हेल्प भी ले सकते हैं अपने घर में, अगर खुद ज़्यादा अच्छे तरीके से टाइम टेबल बनाना नहीं आता है। Include some breaks also in it. Furthermore, furthermore means आगे और आगे, मेंटेनिंग अ हेल्दी लाइफस्टाइल। तो पहले तो हमने बात कर दी कि इफेक्टिव टाइम मैनेजमेंट सबसे ज़रूरी जो है। अब नेक्स्ट है मेंटेनिंग अ हेल्दी लाइफस्टाइल। अब एग्जाम के टाइम में ज़्यादातर क्या होता है, स्टूडेंट्स अपने खाने पर ध्यान नहीं देते, अपने नींद के शेड्यूल पे ध्यान नहीं देते हैं, वो भी आपको मेंटेन करना है। Maintaining a healthy lifestyle, maintaining बनाए रखना हेल्दी स्वस्थ लाइफस्टाइल जीवन शैली, कैन सिग्निफिकेंटली रिड्यूस stress. वो भी सिग्निफिकेंटली मीन्स काफ़ी हद तक आपके stress को कम कर सकता है।
Ensure you get enough sleep to keep your mind sharp and focused. तो एंश्योर सुनिश्चित कीजिए you get enough sleep, ताकि आपको पर्याप्त नींद भी मिले। और आठ घंटे की नींद बहुत ज़रूरी है। अगर आठ घंटे एग्ज़ाम के टाइम में नहीं है तो चलो थोड़ा कम सोइए, लेकिन एक बारी में स्लीप अच्छी मिलनी चाहिए, वो बहुत ज़रूरी है। इनफ स्लीप, पर्याप्त स्लीप, because हर एक की रिक्वायरमेंट भी स्लीप की अलग अलग होती है, तो अपने आप बॉडी के अकॉर्डिंग आपको पता होगा आपको कितनी स्लीप चाहिए, ठीक है। तो उतनी पर्याप्त स्लीप, नींद आपको मिलनी चाहिए ताकि आपका जो दिमाग है वो तेज़ रहे, तेज़ बना रहे और फोकस, आप फोकस भी कर सके। जब आप उठे तो आप ग्रॉगी ना हो, आप फिर से सुस्त अपने आप को महसूस ना करें, एक फ्रेश माइंड से उठे ताकि फोकस बना रहे और दिमाग जल्दी जल्दी ग्रेस्प करे जो भी आप पढ़ना चाहते हैं उसको याद भी कर सकें ईजिली। अगर अच्छी नींद नहीं मिलेगी तो तब बहुत डल फील करेंगे आप। And focused. A balanced diet can provide the energy you need. और संतुलित आहार लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसी से मिलता है आपको एनर्जी, ऊर्जा जो शरीर की रिक्वायरमेंट होती है। तो खाने पर भी उतना ही ध्यान दें, ऐसा नहीं है कि stress हो गया है तो खाना पीना ही भूल जाएं या तो फिर जंक फूड खाना शुरू कर दें। बैलेंस डाइट बहुत ज़रूरी है कि वेजिटेबल्स, फ्रूट्स और जो भी प्रोटीन सप्लीमेंट्स हैं वो सब कुछ खाएं, मिल्क पिए और बैलेंस डाइट लें। पूरा बैलेंस्ड डाइट लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसी से आपको एनर्जी मिलेगी। While regular exercise can help reduce tension and boost your mood. और उसके साथ भी ज़रूरी है रेगुलर एक्सरसाइज की निरंतर आप कुछ व्यायाम करें। अब व्यायाम का ज़रूरी नहीं है कि आपको वही जो एक्सरसाइज होती है सेम वैसी करनी है, तो व्यायाम हो सकता है आप कोई गेम खेल के फ्रेश हो जाए। कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करना बहुत ज़रूरी है, बाहर जाना, फ्रेश एयर में जाना भी ज़रूरी है। थोड़ा टाइम निकालना है, चाहे फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स निकालिए, बाहर जाइए या हाफ एन आवर निकालिए, खेल के आइए अपने पसंद का गेम, वो भी बड़ा अच्छा stress बस्टर है। While regular exercise can help reduce tension, उससे क्या होता है, जो टेंशन होती है वो थोड़ी कम हो जाती है, ठीक है। एंड बूस्ट your mood, और आपका जो मन की दशा है, आपका मूड है, वो भी बेहतर हो जाता है एक्सरसाइज करने से। मतलब कि फ्रेंड से भी मिलोगे, खेलोगे तो थोड़ा सा रिफ्रेश हो जाओगे। तो अब हमारा थर्ड आता है, don't underestimate the power of relaxation techniques. तो अंडर एस्टिमेट हमको कम नहीं समझना है, पावर ऑफ रिलैक्सेशन टेक्निक्स। तो जो भी विश्राम या हमारे दिमाग को जो रिलैक्स करती हैं वो वाली तकनीकें जो होती हैं उसकी पावर को हमको कम नहीं समझना है। अंडर एस्टिमेट, तो उसकी जो हमको जो भी पावर है, शक्ति है, उसको हमको कम नहीं समझना है। ये भी हम हमारे माइंड को बहुत रिलैक्स करती है।
विश्राम की तकनीकें, रिलैक्सेशन की तकनीकें, such as deep breathing exercises और mindfulness meditation. Mindfulness meditation to calm your nerves during study breaks. तो ये कौन कौन सी टेक्निक्स हैं, जैसे कि डीप ब्रीदिंग, गहरी साँसें लेना, और माइंडफुलनेस मेडिटेशन। मेडिटेशन ये नहीं है कि आप ध्यान लगाने लग जाओ और घंटों तक बैठे रहो। माइंडफुलनेस वाला है कि वर्तमान प्रेजेंट में आप रहो, अपने दिमाग को इधर उधर भटके ना भटके इधर उधर, वो प्रेजेंट में रहे। तो थोड़ी देर के लिए मेडिटेट करो, अपने विचार जो इधर उधर भटक रहे हैं उसको प्रेजेंट में लाइए और तब अपनी ब्रीदिंग में ध्यान दीजिए, ब्रीदिंग टेक्निक्स में ध्यान दीजिए। तो वर्तमान में ध्यान केंद्रित करना है, माइंड को इधर उधर नहीं भटकने देना है। तो उससे क्या होता है, काम योर नर्व्स, आपका जो मन है वो थोड़ा शांत हो जाता है ड्यूरिंग स्टडी ब्रेक्स। जो भी आप स्टडी ब्रेक लेते हो, पाँच मिनट भी बैठ जाइए, थोड़ा शांत हो जाता है मन उससे। उस टाइम पे कोई विचार और आपके मन में नहीं आएँगे, सिर्फ आपको अपनी ब्रीदिंग में ही कॉन्सेंट्रेट करना है, ध्यान लगाना है। Remember that seeking support is a sign of strength. और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह भी है कि आपको याद रखना है कि सीकिंग सपोर्ट, सीकिंग मीन्स तलाश करना, ढूंढना, सपोर्ट मदद। तो अगर आप मदद चाहते हैं, तलाश कर रहे हैं मदद की, तो वो एक ताकत का साइन है, ठीक है, नॉट वीकनेस। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप खुद हैंडल नहीं कर पा रहे हो तो किसी की मदद भी लेने में आपको शर्म आ रही है। No, you have to take help of the people around you. जैसे कि, और इसको भी समझना चाहिए आपको, ये ताकत की बात है कि कोई अपने जो भी इमोशंस है उसको व्यक्त कर पा रहा है, that means he is strong. तो ताकत की बात है, कमजोरी की बात नहीं है, not weakness. It should be considered a sign of strength, not weakness. Reach out to teachers. Reach out मतलब बात करिए, मदद लीजिए टीचर्स से, अपने शिक्षकों से, क्लासमेट से, जो अपने आपके साथ पढ़ने वाले सहपाठी हैं, और एकेडमिक काउंसलर्स। तो देखिए ये काउंसलर्स जो है आपको आपके स्कूल्स में होते होंगे, कॉलेजेस में, हर जगह काउंसलर्स होते हैं जो सलाह देते हैं, और ये शिक्षा से संबंधित। तो एकेडमिक काउंसलर्स जो होते हैं, जो कि आपको समझा देंगे, थोड़ी हेल्प करेंगे कि आपको कैसे प्लान करना है, कैसे अपने माइंड को शांत रखना है। तो एकेडमिक मतलब शिक्षा संबंधी जो भी सलाहकार होते हैं उनसे भी you you have to reach out to them, उनसे मदद मांगिए। तो टीचर्स हो गए, शिक्षक हो गए, एकेडमिक काउंसलर्स हो गए, पेरेंट्स हो गए, जिनसे भी कंफर्टेबल होते हैं आप बात करने में, उनसे मशवरा, सलाह मशवरा लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। If you encounter difficulties with certain subjects, अगर आप एनकाउंटर सामना कर रहे हैं मुश्किलों का विद सर्टन सब्जेक्ट्स, कुछ विषयों को लेकर, तो सभी का ज़रूरी नहीं कि कोई सभी सब्जेक्ट्स में अच्छा है, हो सकता है कोई एक सब्जेक्ट आपको डिफ़िकल्ट लगता हो, तो उस सब्जेक्ट से, उस सब्जेक्ट में आप किसी भी जिनको थोड़ी सी नॉलेज होती है उनसे आप हेल्प ले सकते हैं। टीचर से बात कीजिए, इसी से बोला हुआ है कि टीचर से बात कीजिए, क्लासमेट से समझिए, अकेडमिक काउंसलर्स हो गए, पेरेंट्स हो गए, जो भी आपकी हेल्प कर सकता है, जिसके साथ आपको कंफर्टेबल लगता है उनसे शेयर कर सकते हैं। They can provide guidance and resources to help you overcome challenges. They can provide guidance, वो आपका मार्गदर्शन कर सकते हैं, प्रोवाइड दे सकते हैं आपको मार्गदर्शन, एंड रिसोर्सेज संसाधन भी प्रोवाइड कर सकते हैं टू हेल्प you, आपकी मदद करने के लिए, ताकि आप ओवरकम चैलेंजेस, चुनौतियों का सामना कर सकें। ठीक है, तो अभी तो आपको बहुत बड़ी चुनौती लग रही होगी कि सब्जेक्ट की प्रिपरेशन होगी कैसे, तो वो आपको गाइड कर सकते हैं। वो बड़े हैं, उनके पास एक्सपीरियंस है, तजुर्बा है, तो वो आपको सही सलाह भी देंगे और आपको ये भी बताएंगे किस तरीके से आप प्रॉपरली स्टडी कर सकते हैं। तो आप ज़रूर उनकी हेल्प लीजिए अगर आपको डिफ़िकल्टी लग रही है तो। लास्टली और अंत में, मेंटेन अ पॉजिटिव माइंडसेट। ये बहुत ज़रूरी है कि आपकी जो मन की दशा है, मन की स्थिति है, मानसिकता है, वो सकारात्मक हो, पॉजिटिव हो, नेगेटिव ना हो। आप अपनी तरफ से अगर मेहनत कर रहे हैं तो बस मेहनत कर लिए, अब जो होगा देखा जाएगा, you have done your best. तो एक पॉजिटिव माइंडसेट बना के रखना है कि हाँ, मुझे अपने ऊपर विश्वास है, मैंने प्रिपरेशन अच्छी तरीके से करी है। तो ये वही बच्चा पॉजिटिव माइंडसेट रख सकता है जो पहले अपनी तरफ से एफर्ट तो कर रहा है, जो बिल्कुल एफर्ट नहीं करेगा तो उसके लिए तो फिर stress बढ़ता ही जाएगा। बिलीव इन योर एबिलिटीज़, अपनी क्षमताओं पर विश्वास रखिए। And remind yourself that exams are just one part of your educational journey. और बार बार अप-, अपने आप को याद दिलाइए, योर सेल्फ, अपने आप को याद दिलाएं कि जो ये परीक्षाएं हैं they are just one part of your educational journey. तो यही आपका ये एंड ऑफ जर्नी नहीं है, ये तो साथ साथ आप जब एजुकेशनल जर्नी, शिक्षा की जो यात्रा पे निकले हो, ये तो जस्ट एक पार्ट है इसका। ठीक है। एम्ब्रेस अ ग्रोथ माइंडसेट, तो एम्ब्रेस आपको अपनाना है अ ग्रोथ माइंडसेट, मतलब कि विकास से रिलेटेड माइंडसेट आपकी मनोदशा होनी चाहिए कि हाँ कुछ सीखा है और आगे भी सीखूंगा। Where setbacks are seen as opportunities to learn and improve. कई बार होता है कि हम जितनी मेहनत करते हैं तो हमको उतनी सफलता नहीं मिलती, तो उनको कहते हैं सेटबैक्स, असफलताएं। लेकिन उसको भी क्या करना है, आपने अपनाना है विकास के माइंडसेट से, मतलब कि जो आपके सेटबैक्स हुए, असफलताएं हैं, उनको भी आप देखिए, they are seen as opportunity, उसको भी अवसर की तरह लीजिए टू लर्न एंड इम्प्रूव, क्योंकि असफलताएं भी हमको बहुत कुछ सिखाती हैं। ठीक है, तो जब भी कोई फेलियर्स होते हैं, असफलताएं होती हैं, उससे सीखिए और अपने आप को सुधारिए। तो जहाँ तक अगर ये चलता रहेगा कि भाई कुछ सीखना और फिर उसको सुधारना, तो वहाँ पे फाइनली सक्सेस ज़रूर मिलेगा। With proper preparation and a calm confident approach. With proper preparation means उचित तैयारी के साथ and a calm confident approach, और जो आपका नज़रिया है वो होगा शांत और आत्मविश्वास से भरा हुआ। अगर ऐसी अप्रोच आप रखते हो, you can tackle exam stress, तो आप निपट सकते हो परीक्षा से संबंधित जो भी तनाव होता है, and perform at your best, और आप प्रदर्शन कर सकते हो। जितनी आप में क्षमता है उतना ही आप उसको दिखा भी सकते हो, वैसा प्रदर्शन कर भी सकते हो। सर्वश्रेष्ठ जितना आप बेस्ट कर सकते हो उतना आप करके भी दिखाओगे। लेकिन अगर तनाव को अपने ऊपर हावी होने दिया, उसकी वजह से आपकी तबीयत खराब हो गई, तो जो आता भी है वो भी नहीं हो पाएगा। तो थोड़ा calm and cool mind and believe in your abilities, अपनी तरफ से पूरा हार्डवर्क करो, उसके बाद सब छोड़ दो, बिकॉज आपने हार्डवर्क किया है, it will always pay, hard work always pays. तो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, कुछ ना कुछ आपने इससे ज़रूर सीखा होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। And see you next time. Thank you for watching. इसका पीडीएफ फ्रेंड्स आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। Englishwithashamam इसी नाम से है Telegram channel. So bye for now.